अपराजिता जी, एक हफ्ते के बाद तस्वीर पूरी साफ हो जाएगी, मेरे सहयोगी राजीव कह रहे हैं, लेकिन मेरा सवाल यह है कि आखिरी वक्त पर बीजेपी को बहुत जोर लगाना पड़ रहा है, बड़े-बड़े नेताओं से घर-घर प्रचार कराना पड़ रहा है। खबर यह है कि आप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से भी घर-घर प्रचार करवाएँगे, इसकी वजह क्या है? कोई बड़ी चुनौती है क्या सामने?
आप सबको मेरा नमस्कार। देखिए, ऐसा है कि मुझे किसी भी तरह का फर्क नजर नहीं आ रहा है और मेरी समझ से देश के किसी भी व्यक्ति को किसी भी तरह का फर्क नजर नहीं आ रहा है। भारतीय जनता पार्टी बहुत समझदारी के साथ, परिपक्वता के साथ अपनी रणनीति तय करती है और उसके बाद बहुत संजीदगी के साथ किसी भी निर्वाचन को लेती है। मुझे लगता है ये बच्चा बच्चा समझता है, पार्षद का निर्वाचन हो या सांसद का निर्वाचन हो, हम सब मिलकर
जी।
एक अच्छी टीम की तरह काम करते हैं और हमारा एक और लोगों का जन समर्थन ग्रहण करें और हम अपना रिपोर्ट कार्ड लेकर लोगों के पास जाएं। तो मैं ये कह दूं कि जहां तक गुजरात का सवाल है और जहां तक कारपेट बॉम्बिंग का सवाल है, इसमें कोई आ, फर्क मुझे नजर नहीं आ रहा। इस तरह हम हर बार करते हैं। आप किसी भी, हो सकता है शब्द कारपेट बॉम्बिंग नहीं लगती हो, लेकिन हम सब मिलकर काम करते हैं। देखिए, मुझे भी आदेश आया है पार्टी से कि मैं एक विधानसभा क्षेत्र में जनसंपर्क करूं, तो हम सब एक अच्छी टीम है और जहां भी लड़ाई हो, निर्वाचन हो, युद्ध हो, तो हम सब मिलकर अपने पार्टी को जिताइए। तो मुझे लगता है कि यह पार्टी की रणनीति का हिस्सा है। और जहां तक गुजरात का सवाल है, तो हमने ऐसा अच्छा काम किया है कि 27 वर्षों के बाद भी अभी भी एंटी इनकम्बेंसी कहीं नजर नहीं आ रही है और हम जीत की तरफ अग्रसर हो रहे हैं। और जो लास्ट फेज है, ये फेज वन है, इसके बाद फेज टू दिसंबर वन और दिसंबर पांच, ये इसके लिए जो कारपेट बॉम्बिंग की जो नई कंसेप्ट लाई गई है, वो बेसिकली वो हम सब मिलकर करेंगे और जीत की तरफ अग्रसर होंगे।
हम्म। लेकिन अपराजिता जी, विपक्षी पार्टियां तो ये कह रही हैं कि 27 साल की एंटी इनकम्बेंसी है, इसीलिए पूरे कैबिनेट को बदलना पड़ा, इसीलिए पुराने चेहरों को मैदान में उतारकर नई टीम पर भरोसा करना पड़ा, इसीलिए आपको प्रधानमंत्री को घर घर प्रचार कराना पड़ रहा है, अपने बड़े नेताओं की फौज मैदान में उतारनी पड़ी है।
मुझे ये बताएं, ये कब नहीं हुआ है? आप किसी भी निर्वाचन की बात कर लें, किसी भी आ, आ, असेंबली इलेक्शन की बात कर लें, कब यह नहीं हुआ है? मुझे एक उदाहरण दे। हम सब मिलकर जाते हैं और हम सब मिलकर काम करते हैं। एमसीडी पोल्स में भी आप देखेंगे हम सब वहां मौजूद रहेंगे। तो हम ऐसा ही, हमारा परिवार ही ऐसा है, हम अलग मानसिकता के लोग हैं। हम चाहते हैं लोगों के साथ रहे, लोगों के पास खड़े रहे और ऐसा
जी।
चलिए अब जी जी।
हो कि हर एक वोटर को लगे कि भारतीय जनता लगातार ये होता आ रहा है और इस बार भी होगा।
हम्म। ठीक है।
नमस्कार, मैं हूँ मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.